Question bank number two में आपका स्वागत है। जैसा हमने Question bank नंबर वन में किया था, सोशल साइंस के chapter one to four history, geography और सिविक्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का हमने रिवीजन किया था। यहाँ पर भी हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे और इनकी डिटेल यदि आपको जानना है तो पूरे चैप्टर का वीडियो भी आपने पढ़ लिया होगा, देख लिया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं एमसीक्यूज़। यहाँ ध्यान रखिएगा कि मैं आंसर बताने में, हर एमसीक्यू का आंसर बताने में थोड़ा देर करूँगा, थोड़ा टाइम लूँगा, ताकि आप मुझसे पहले आंसर बता पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपकी बुक के हिसाब से, which river valleys has evidences of hunting and gathering of pre history period. कौन सी रिवर वैली में एविडेंसेस मिले हैं प्री हिस्ट्री पीरियड के? तो आपकी बुक के हिसाब से वो है नर्मदा। फिर है where are Garo hills in India. India में गारो हिल्स कहाँ पर हैं, किस तरफ हैं? तो गारो हिल्स जो है वो नॉर्थ ईस्ट में है और यहाँ पर भी जो है एग्रीकल्चर के एविडेंसेस मिले हैं। जो टाइनी और स्मॉल स्टोन है, जो टाइनी और स्मॉल स्टोन के जो टूल्स होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? माइक्रोलिथ। ठीक। फिर है where did people of stone age make paintings. जो स्टोन एज के लोग थे वो कहाँ पर पेंटिंग बनाते थे? तो वो पेंटिंग बनाते थे, कहाँ बनाते थे? रॉक शेल्टर्स में, जैसे हमारे यहाँ भीमबेटका में मिले हैं मध्य प्रदेश में। फिर है हु आर हिस्टोरियंस, इतिहासकार किनको कहा जाता है? तो इसमें है हु स्टडी पास्ट। आपने पढ़ा था the person who study past are called historian. फिर अगला क्वेश्चन है when did grasslands develop. Grassland कब डेवलप हुए? तो ग्रासलैंड कब डेवलप हुए आपकी बुक के हिसाब से, ये आपकी बुक में फिल इन द ब्लैंक्स में है, तो ये है, ये हुए अराउंड ट्वेल्व थाउजेंड ईयर्स एगो। तो इसका आंसर होगा A, around twelve thousand years ago. फिर क्वेश्चन नंबर सेवन है कि जो हंटर गैदरर थे वो किस चीज़ के लिए ट्रैवल नहीं करते थे प्लेस टू प्लेस? तो वो ट्रैवल नहीं करते थे फूड के लिए, तो वो करते थे, वाटर के लिए भी करते थे, प्लांट्स के लिए भी करते थे, क्योंकि उन्हें अलग-अलग तरह के फ्रूट प्लांट्स में मिलते थे।
तो वो इन सब के लिए ट्रैवल करते थे, परंतु उस टाइम पे कोई जॉब नहीं करते थे वो लोग। तो ये अपने क्वेश्चन आंसर्स में से लिया गया है, तो वो जॉब के लिए ट्रैवल नहीं करते थे। ध्यान रखिएगा, इसमें लिखा है, क्वेश्चन को फिर से पढ़िएगा कि हंटर गैदरर किस चीज़ के लिए ट्रैवल नहीं करते थे। फिर है why do people who grow crops have to stay in the same place for a long time. तो ये भी क्वेश्चन का आंसर है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन का आंसर है कि जो लोग खेती करते थे उन्हें एक जगह क्यों रुकना पड़ता था। तो पहला है पानी देने के लिए फसल को, तो हाँ उनको इसके लिए रुकना पड़ता था, और अपनी फसलों की देखभाल करने के लिए। तो इसका आंसर होगा बोथ ए एंड बी, मतलब दोनों जो है काम करने के लिए कि उनकी फसलों की देखभाल करने के लिए। देखभाल करने को इंग्लिश में बोलते हैं to look after their, to look after और their crops, मतलब उनकी फसलों को। अगला क्वेश्चन है what is the meaning of the word herding. Herding का क्या मतलब है? हर्डिंग का मतलब है, क्या मतलब हर्डिंग का? डोमेस्टिकेटिंग एनिमल्स, एनिमल को पालना हर्डिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि फ्रॉम वेयर, कहाँ से हड़प्पन लोग जो थे वो गोल्ड को बुलवाते थे। ये लोग गोल्ड का व्यापार करते थे, तो कहाँ से बुलवाते थे गोल्ड? हड़प्पन के जो निवासी थे वो कहाँ से गोल्ड बुलवाते थे? तो वो बुलवाते थे उस टाइम पे कर्नाटक से। फिर from where did Harappan get tin, कहाँ से टिन को बुलवाया जाता था? तो जो प्रमाण मिले हैं उसके हिसाब से टिन जो था वो अफगानिस्तान से उस समय में बुलवाते थे। तो ये आपके उसमें दिए हुए हैं क्वेश्चंस में, देखिएगा ये सारी चीज़ें कि टिन कहाँ से मंगवाते थे। लास्ट टाइम एमसीक्यू में भी हमने एक इस तरह का क्वेश्चन किया था। फिर नेक्स्ट है from where did the Harappan get precious stone. Harappans को जो है प्रेशियस स्टोन कहाँ से मिलते थे? तो वो प्रेशियस स्टोन कहाँ से बुलवाते थे उस समय पर? कहाँ से बुलवाते थे? गुजरात से, ठीक है ना। फिर आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब ज्योग्राफी के क्वेश्चन लेंगे कुछ कि जो सेलेस्टियल बॉडीज़ जिनकी खुद की हीट और लाइट होती है उनको क्या कहा जाता है? तो जिनकी खुद की हीट और लाइट होती है उनको स्टार्स कहा जाता है। फिर है प्लेनेट जो अर्थ का ट्विन कहलाता है। अर्थ की ट्विन कौन कहलाता है? वो कहलाती है वीनस। वीनस जो है ये वीनस को अर्थ की ट्विन कहा जाता है। फिर क्वेश्चन है which is the third nearest planet to the sun. तो देखिए आपसे ऐसा पूछा जा सकता है which is the third planet, which is the fourth planet, तो आपको सारे प्लेनेट याद होने चाहिए। तो एक लाइन से हम यदि याद करें तो पहला क्या आता है? मरकरी, फिर सेकंड वीनस और थर्ड अर्थ। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए आप? अर्थ, ठीक है ना। फिर आगे बढ़ते हैं which is the second nearest planet. तो फिर से काउंट करिए आप, मरकरी फिर वीनस, तो सेकंड कौन सा हो गया? वीनस। फर्स्ट जो है नियरेस्ट कौन सा है? यदि सिर्फ आपसे नियरेस्ट पूछा जाए कि which is the nearest planet to the sun in solar system, तो सबसे नियरेस्ट कौन सा है? मरकरी है, ठीक है ना, क्योंकि यहीं से हम याद करना शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 16 का क्या आंसर होगा? सेकंड नियरेस्ट पूछ रहा है आपसे, तो मरकरी के बाद क्या आता है? वीनस। तो इसका आंसर क्या होगा 16 का? Venus. All the planets move around the sun in a, कौन से पाथ में घूमते हैं, कौन से? तो अपन ने पढ़ा था ये एलोंगेटेड पाथ में घूमते हैं। एलोंगेटेड का मतलब होता है जो सर्कल से थोड़ा सा ओवल शेप में होता है, सर्कल शेप में नहीं होता, ठीक है ना। अंडे के शेप में जो ऑर्बिट होते हैं उनमें चक्कर लगाते हैं, ठीक है, एकदम सर्कुलर पाथ में चक्कर नहीं लगाते, तो उसे बोलते हैं इंग्लिश में एलोंगेटेड पाथ। तो क्या आंसर होगा इसका? Elong, elongated, elongated path, elongated path. फिर है, अब ऑर्डर बताना है कि एट प्लैनेट्स के ऑर्डर, सही ऑर्डर कौन सा है। तो पढ़िए, अब आप बताइए आपको क्या लग रहा है, ए वाला है? तो देखिए मरकरी, फिर क्या आ गया ए वाले में अर्थ, तो मरकरी के बाद तो अर्थ नहीं था, मरकरी के बाद तो वीनस था। सब सेकंड वाला देखते, बी वाला, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, ये भी गलत हो गया, सैटर्न आ गया यहाँ पर। फिर मरकरी, सी वाला देखते हैं, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। ये सही है या डी वाला सही, बताइए आपको कौन सा सही लग रहा है? तो इसका आंसर है कौन सा वाला? सी वाला, क्योंकि अपन ने बहुत याद किए थे ना, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। ये आप याद कर लीजिए क्योंकि इस पे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनमें से किस प्लेनेट को सबसे ज़्यादा टाइम लगेगा सन का चक्कर लगाने में, तो जो सन के सबसे पास होगा उसको सबसे कम टाइम लगेगा। जैसे मरकरी को कम टाइम लगता है, फिर मरकरी से ज़्यादा टाइम किसको लगता है? वीनस को लगता है। तो ऐसे सबसे ज़्यादा टाइम किसको लगेगा बताओ? सबसे ज़्यादा टाइम जो है वो नेपच्यून को लगेगा। नेपच्यून सबसे लास्ट में है ना, और सबसे कम टाइम सन का चक्कर लगाने में किसको लगेगा बताओ? सबसे कम टाइम जो है वो मरकरी को लगेगा। फिर है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कि कितने डेज लगते हैं सन को, सॉरी मून को अर्थ के अराउंड चक्कर लगाने में? तो मून को जो है लगभग ट्वेंटी सेवन डेज लगते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि a huge system of billions of star और cloud of dust and gases क्या कहलाता है? तो एक बहुत बड़ा सिस्टम जो जिनमें बिलियंस ऑफ स्टार्स होते हैं उनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? गैलेक्सी, ठीक है ना। और ऐसी बहुत सारी गैलेक्सियाँ, मिलियंस ऑफ गैलेक्सीज, इन सबसे मिलकर के क्या बना है हमारा, क्या बना है बताइए? हमारा यूनिवर्स बना है, ठीक है ना। तो इसका आंसर होगा ट्वेंटी वन का ए यूनिवर्स, ठीक है ना। तो गैलेक्सी से मिलकर के बना है universe. Which is the closest celestial body to our earth, इनमें से कौन सी क्लोजेस्ट सेलेस्टियल बॉडी है? तो सबसे पास में हमारे जो है वो है, क्या है बताइए आप? मून, ठीक है ना। तो इसका आंसर होगा ए द मून. फिर है which is the biggest planet, बताइए बिगेस्ट प्लेनेट कौन सा है? तो सबसे बिगेस्ट है कौन सा? सबसे बिगेस्ट, सबसे बिगेस्ट है जुपिटर, ठीक है ना। तो ये अर्थ से सिक्सटीन टाइम बड़ा है, मतलब जितनी बड़ी अर्थ है उससे सिक्सटीन टाइम ज़्यादा बड़ा है। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, कौन से प्लेनेट को मैक्सिमम टाइम लगेगा बताओ इनमें से। अब आप बताओ, तो काउंट करो, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स, फिर क्या आएगा जुपिटर। तो सबसे ज़्यादा दूर इनमें से कौन सा है? कौन सा है? जुपिटर। तो इसका आंसर क्या होगा? जुपिटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में चलते हैं कि कौन से प्लेनेट को मिनिमम टाइम लगेगा। फिर से काउंट करना शुरू करिए। सबसे पहले कौन सा आएगा? मरकरी। तो सबसे कम टाइम लगेगा मरकरी। मान लो मरकरी नहीं होता तो फिर किसको कम टाइम लगता? मरकरी के जस्ट सेकंड नंबर पे कौन सा आता है? वीनस, ठीक है। लेकिन इसका आंसर क्या है? मरकरी है, ठीक है। फिर कौन, when the rays of sun fall directly on equator, जब सन की रेज इक्वेटर पर डायरेक्टली गिरती है तो इस, इस पोजीशन को क्या कहा जाता है? इस पोजीशन को क्या कहते हैं? इक्विनॉक्स कहते हैं, ठीक है। फिर किस किस डेट पर सनलाइट जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर गिरता है डायरेक्टली? अपन ने विंटर और समर सॉल्स्टिस पढ़े थे ना, तो उनमें ये उसी का क्वेश्चन है, उसको आप अच्छे से पढ़िएगा। यदि आपका एग्ज़ाम रिटर्न वाला होता तो हम आपसे डिफरेंस ज़रूर पूछते कि दोनों में क्या डिफरेंस है। उसका वीडियो भी बहुत अच्छे से बना है कि अर्थ जो होती है वो अपने एक्सिस पे झुक जाती है, इंक्लाइन हो जाती है, तो दो स्थिति बनती है। तो कब एक बार ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर सनलाइट डायरेक्टली पड़ता है, एक बार ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे पड़ता है। तो कब कब किस डेट पर पड़ता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर सनलाइट डायरेक्टली? क्योंकि अर्थ झुक जाती है, तो इसे कहते हैं, कौन सी डेट है वो? वो है ट्वेंटी फर्स्ट जून। और किस डेट पर सनलाइट जो है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे गिरता है? तो वो है ट्वेंटी टू दिसंबर, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं कि जो map natural features, earth, mountain, plateau इनके बारे में बताते हैं, ऐसे मैप्स को क्या कहा जाता है? तो ऐसे मैप को कहा जाता है फिजिकल मैप। मैप जो फोकस करते हैं स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन, जैसे रोड मैप्स, रेनफॉल मैप्स, तो इनको क्या कहा जाता है? तो जो स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन देते हैं उनको क्या कहा जाता है? थीमेटिक मैप कहा जाता है। फिर कौन से जो जो हैं, which of these is not the three components of map, इनमें से कौन सा थ्री कंपोनेंट ऑफ मैप में नहीं है? तो अपन ने पढ़ा था थ्री कंपोनेंट ऑफ मैप कौन कौन से होते हैं। मैप पे हमको ध्यान रखना पड़ता है डिस्टेंस का, डायरेक्शन का और सिंबल्स का। तो ये तीन तो हैं, लेकिन कंपास जो है वो नहीं है। कंपास एक अलग चीज़ है जिससे हम सिर्फ डायरेक्शन पता करते हैं, ठीक है ना। फिर ब्राउन कलर मैप में क्या शो करने के लिए यूज़ होता है? तो ब्राउन कलर का यूज़ जो होता है मैप में क्या शो करने के लिए यूज़ होता है बताइए आप? माउंटेन, ठीक है। येलो कलर, येलो कलर से क्या शो करते हैं? तो येलो कलर से शो करते हैं प्लेट्यू, ठीक है ना। फिर है ग्रीन कलर से क्या शो करते हैं माउंट मतलब मैप में, जब मैप बनाते हैं तो उनमें ग्रीन कलर का यूज़ होता है, ब्लू कलर का भी यूज़ होता है। तो ग्रीन कलर का किस चीज़ के लिए यूज़ होता है? तो ग्रीन कलर का यूज़ का के लिए होगा, प्लेन को दिखाने के लिए होगा। प्लेन का मतलब यहाँ पर मैदान से है, ठीक है ना। जो घास के मैदान होंगे उनको प्लेन कहते हैं। तो उनके लिए जो है वो ग्रीन कलर का यूज़ किया जाता है मैप में।
ठीक है, और ब्लू कलर का यूज़ किसके लिए होता है बताइए? आप जानते हैं ना, ब्लू कलर से हम रिवर्स को दिखाते हैं या वाटर बॉडीज़ को दिखाते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं कि यदि डिस्टेंस, ये स्केल पर क्वेश्चन है कि यदि आपके स्कूल और आपके घर का डिस्टेंस 20 किलोमीटर है और यदि आप 20 किलोमीटर को मैप में दिखाते हैं 2 सेंटीमीटर से, तो 1 सेंटीमीटर का बराबर कितना होगा? तो यदि आप 20 किलोमीटर को 2 सेंटीमीटर मान रहे हैं मैप में, तो 1 सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा 10 किलोमीटर, ठीक है ना। ये इस तरह क्वेश्चन आ सकता है, आपको इस तरह का क्वेश्चन दिया हुआ है, आपकी बुक में भी दिया हुआ है। फिर है which instrument is used to find out direction, किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ डायरेक्शन को फाइंड आउट करने के लिए होता है? तो वो है, किसका यूज़ होता है? कंपास का यूज़ होता है। फिर इन इंडिया हम अलग-अलग तरह के फेस्टिवल को सेलिब्रेट करते हैं, कई तरह की लैंग्वेज हम लोग हमारे यहाँ बोली जाती है, कई तरह के कल्चर हमारे यहाँ हैं, तो इन सबको क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है डाइवर्सिटी, ठीक है ना, डाइवर्सिटी कहा जाता है। लेकिन इसमें लिखा है कि हम सब चीज़ों को साथ-साथ सीखते हैं, टुगेदर शब्द लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो टुगेदर यदि हम सब चीज़ों को मनाते हैं तो इसको कहा जाता है यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो इसका आंसर होगा डाइवर्सिटी। यदि हम आपसे कहते हैं कि भाई सिर्फ इंडिया में बहुत सारे तरह के फेस्टिवल मनाए जाते हैं तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे जो है डाइवर्सिटी कहते हैं। लेकिन हम कह रहे हैं कि बहुत सारे फेस्टिवल मिलके मनाए जाते हैं, ठीक है ना, या बहुत सारी लैंग्वेज बोलने वाले लोग मिल के रहते हैं, तो इसे क्या कहा जाता है? यूनिटी इन डाइवर्सिटी। तो इसका आंसर होगा यूनिटी इन डाइवर्सिटी। हम दूसरे लोगों को नेगेटिवली जज करते हैं और उनको इंफीरियर मानते हैं, इसे क्या कहा जाता है? तो इसको हम नेगेटिवली यदि हम किसी को जज करते हैं और हम उनको इंफीरियर मानते हैं तो क्या कहा जाता है बताइए? तो इसका आंसर आप ढूंढिएगा, ये कहाँ का क्वेश्चन है? सिविक्स का क्वेश्चन है। इसका आंसर मैं नहीं दे रहा हूँ क्योंकि इसका आंसर ट्रिकी है। अब आप बताइएगा क्या कहलाता है। यदि आपने बहुत ध्यान से पढ़ा तो आप इन दोनों का आंसर, क्वेश्चन नंबर थर्टी का और क्वेश्चन नंबर फोर्टी का आंसर आपको ढूंढना है। कि जब हम फिक्स करते हैं, ये वाला, ये वाला क्वेश्चन मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है आपको सिविक्स वाले चैप्टर्स में, ठीक है ना। तो जब हम फिक्स कर लेते हैं एक इमेज में किसी व्यक्ति या किसी भी समूह को, तो उसे व्यक्तियों के समूह को, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आपको ढूंढना है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन और क्वेश्चन नंबर फोर्टी। ठीक है, आपको ढूंढना है, ये आपकी बुक में है और मैंने आपको ये बहुत अच्छे से पढ़ाया भी है कि दोनों में क्या डिफरेंस है। इन सारे शब्दों के क्या मतलब, प्रेजुडाइज का क्या मतलब है, डाइवर्सिटी का तो अभी मतलब बता ही दिया मैंने आपको, स्टीरियोटाइप का क्या मतलब है और यूनिटी आपको पता ही है। ये दो क्वेश्चन के आंसर मैं आपको दे रहा हूँ, आपको ढूंढना है। फिर आगे बढ़ते हैं। यदि एक ग्रोन अप बॉय रोता है, यदि कोई बड़ा लड़का रोता है और तो दूसरे लोग उसको टीज करने लगते हैं, सारे बच्चे क्लास के टीज करने लगते हैं, ये किस चीज़ का उदाहरण है? तो ये उदाहरण है, किसका उदाहरण है? ये स्टीरियोटाइप का उदाहरण है। इसमें स्टीरियोटाइप में क्या होता है कि हम ये मानते हैं कि लड़के लोग कभी क्या नहीं करते, लड़के लोग कभी रोते नहीं हैं, लड़के लोग बहुत बोल्ड होते हैं, लड़के लोग सब कभी जो है घर के काम नहीं करते। तो ये हमारे अंदर हम एक इमेज बनाते हैं। तो जब हम इस तरह की इमेज बनाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? स्टीरियोटाइप कहते हैं। ठीक है ना। तो मैंने कुछ बता दिया है आपको, ध्यान रखिएगा किस, किस किसी किसी क्वेश्चन का आंसर अभी मैंने पूछा था आपसे कोई क्वेश्चन, उसका आंसर मैंने यहाँ बताया है, यदि आप ध्यान से सुन रहे हैं तो। फिर है गर्ल्स। गर्ल्स को माना जाता है कि वो बड़ी सॉफ्ट स्पोकन रहेंगी, सबमिसिव रहेंगी, उनका नेचर बड़ा मतलब सबमिसिव रहेगा। तो ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? तो ये एक एग्जाम्पल है किसका? स्टीरियोटाइप का। ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने फिर इस तरीके से हमने 42 क्वेश्चंस जो है वो कंप्लीट कर लिए यहाँ पर। और इसके पहले वाले में हमने भी बहुत सारे क्वेश्चंस किए थे एमसीक्यूज़ में। तो I hope कि आप ये सारे क्वेश्चन के आंसर अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे। दो क्वेश्चन के आंसर मैंने आपको प्रिपेयर करने के लिए दिए हैं और अच्छे से सभी चैप्टर्स का जो वीडियो है डिटेल वाला वो आप देख लीजिएगा। ये मत कहिएगा कि क्या इतने में से एमसीक्यूज़ आएंगे, तो मैं बार-बार आपको कह रहा हूँ कि आपको ये नहीं मान के चलना है कि केवल इतने एमसीक्यू आएंगे, आपको सारे एमसीक्यूज़ भी देखना है, प्लस आपको डिटेल वीडियो भी देखना है ताकि आपको चैप्टर समझ में आ जाए। तो चलिए, thank you very much.